हिंदु धर्म में पूजा पाट करते समय तमाम तरह की सामिग्री का प्रयोग किया जाता है हर सामिग्री का अपना एक अलग धार्मिक महत्व होता है इसी तरह से पूजा में आरती करते समय घी के दीपक के साथ में कपूर भी अवश्य जलाया जाता है हिंदु धर्म में कपूर बेहद पहवित्र माना जाता है, कपूर जलाने से वातावरण भी स्चुद्ध होता है और आसपास की नकारत्मक शक्तियाओं का नाश होता है धर्म के अलावा जोतिश और वास्तु शास्त्र में भी कपूर के महत्व के बारे में बताया गया है वास्तु शास्त के अमसार घर में कपूर जलाने से सकारत्मकूर्जा का वास होता है और घर में खुशहाली आती है सुबह शाम पूचा के दौरान कपूर जलाना बेहद शुब माना गया है कपूर जलाने के पीछे केवल आध्यात्मिक ही नहीं बलकि वैज्ञानिक आधार भी माना गया है चलिए आज जानते हैं कि कपूर जलाने का क्या विधान है क्यों जलाया जाता है कपूर और इसके पीछे की क्या मान्यता है सबसे पहले कपूर जलाने के पीशे आध्यत्मिक कारणों के बारे में जान लेते हैं इसके अलावा रात को सोते समय बेडरूम और पूरे घर में कपूर जलाने से घर का वातावरन शांत रहता है माना जाता है कि कपूर जलाने से घर और आसपास के वातावरन की सारी नकारत्मकुर्जा दूर हो जाती है तो कपूर से जुड़े कुछ चमतकारी उपाय करके आप इससे निजात पा सकते हैं और भाग्य में प्रधी कर सकते हैं कपूर जलाने के पीछे क्या वैज्ञानिक कारण है ये भी आप सभी को जानना बेहत जरूरी है कपूर जलाने के पीछे सर्फ आध्यात्मिक ही नहीं बलकि वैज्ञानिक कारण भी है वैज्ञानिक दरश्टी से देखा जाए तो कपूर जलाने से कई तरह के बैक्टिरिया नश्ट हो जाते हैं और वायू मंढल शुद्ध होता है कपूर जलाने से कई हानिकारक बैक्टीरियों के संपर्क में आने से बचा जा सकता है जिससे बीमारियों का खत्रा कम होता है कपूर जलाने से वातवरण में एक सौंधी खुश्बू बिखर जाती है जिससे मानसिक शान्ती का अनुभव होता है इसलिए अगर आप भी थोड़े से परिशान हैं तो कपूर जलाकर आप अपनी मानसिक शान्ती पा सकते हैं और अपने घर से नकारत्मक औरजा को दूर करके घर में सकारत्मक औरजा ले सकते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें